प्सक्राइब करें मेडिशन नौलेज हिंदी को सबसे पहले मेडिशन से जुड़ी जानकारी के लिए फ्लागी 200 टेबलेट को कब रिकमेंडेट किया जाता है किन किस में इसको रिकमेंडेट किया जाता है तो संपूर्ण जानकारी के लिए आपको ये वीडियो अन तक देखना ताके आपको समझ में आजाएगा कि फ्लागी 200 टेबलेट कब रिकमेंडेट किया जाता है तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं एक छोटा सा इंट्रो के बाद कि फ्लेगी टेबलेट जो की 11 रुपे के करीब ये इस्ट्रिप आता है 15 गुली का पुरा इस्ट्रिप रहता है और बनाया जाता है जैसे कि आपको हैडेक हो सकता है आपको डाइनस माउथ में हो सकता है नूजिया हो सकता है और मेटरलिक टेस्ट आपका चेंज हो सकता है तो यह सब कॉमन साइड इपक्स से बचने के लिए आपको यह टेबलेट का डोज और डूरेशन डॉक्टर जैसे यह एडवाइज कहें वैसे लेने का तता यह टेबलेट एक एंटिबायोटिक टेबलेट है जो की बैक्टियल इंपेक्शन में यूज होती है और माइक्रो अगरा किया है तो वह भी नहीं ले सकता तो फ्लेगेट टेबलेट के बारे में कुछ भी डाउड रहे तो आप हमारे कोमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो अजरवाइज जो डिस्क्रेशन में हीमेल आइडिया वापर पूछ सकते हो चैनल पर और वीडियो पर पहली बार साथ में जो बेल आइकन है उसको जबाए ताकि जब भी मैं नेक्स वडियो अपलोड करो तो आप तक एक नोडिफिकेस हम पहुच जाए तो आज के लिए इतना ही मिलते है नेक्स वडियो में